Hello students, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। कैसे हो आप सब स्टूडेंट्स? इस वीडियो में मैं आपको class12 subject business studies का जो चैप्टर नंबर 11 है मार्केटिंग का, उसको स्टार्ट कराने जा रहा हूँ। गाइस, जैसे कि आपको पता है कि ये चैप्टर लेंथी है तो मैं इसको पार्ट्स में कराऊंगा, ठीक है, टॉपिक वाइज करते जाएंगे हम इसको, तो इसलिए आप मेरी रेगुलर वीडियोस देखते रहना और यदि आप बाद में भी देख रहे हो तो प्लेलिस्ट में जाके इसके बाकी टॉपिक्स देख लेना। चलिए स्टार्ट करते हैं। व्हाट इज मार्केट सबसे पहले। So in traditional sense, in traditional sense the term market refers to a place where buyers and seller gather to enter into a transaction involving the exchange of goods and services. मतलब वो एक फिजिकल जगह है, वो जगह जहाँ पे बायर्स एंड सेलर्स मिलते हैं। सपोज सब्जी मंडी, सपोज आप फ्रूट की रेडी पे खड़े होकर फ्रूट खरीद रहे हो, ठीक है, तो वहाँ पे आप, अ, पर्टिकुलर एक जगह पे बायर और सेलर्स दोनों इकट्ठे हैं, ठीक है, वो कहा जाता है market. But in modern sense the term market has a broader meaning. It refers to the set of actual and potential buyer of a buyer product and service. तो एक्चुअल और पोटेंशियल बायर जो हैं दोनों को ही हम मार्केट में लेते हैं, ठीक है जी। So what is marketing? Traditionally marketing has a has been described in the terms of function और activities. In this respect marketing has been referred to as performance of business activities that direct the flow of goods and services from the producers to consumers. In modern time, emphasis is placed on describing marketing as a social product. It is a process whereby people exchange goods and services for money and for something of value to them. ठीक है, और उनको उसकी कुछ वैल्यू मिल जानी चाहिए, ठीक है जी। उसके बाद हम आगे डिस्कस करते हैं कि a careful analysis of the definition shows the following important feature of the market. वो क्या है गाइस कि सबसे पहले हमें कस्टमर की to understand needs and wants of customers, ठीक है जी। तो कस्टमर्स की नीड्स और वांट्स को अंडरस्टैंड करने के लिए सबसे पहले मार्केटिंग में ये किया जाता है कि उसकी नीड क्या है और वो चाहता क्या है। नीड का मतलब होता है needs means requirement of a particular good to satisfy his want, ठीक है। For example, he is thirsty and want soft drink, और वाटर, तो ये उसकी वांट है, ठीक है। इस तरीके से हम उसको कह सकते हैं। अब उसके बाद है creating a marketing offer, offering. Creating a marketing offering का मतलब क्या हो गया? Offer of product having different shapes, sizes, colours, उसकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, टेस्ट, सबका एक जैसा टेस्ट नहीं होता, उसको उनसे उस जैसी चीज़ चाहिए। पहले नीड और वांट समझ लिया, फिर अब उसको बड़ी बॉटल नहीं यदि चाहिए दो लीटर वाली, ठीक है, उसको कैरी करनी है, ठीक है, तो उसको डिफरेंट शेप्स एंड साइजेस हो गया। अगर उसको कोक नहीं चाहिए तो पेप्सी चाहिए, पेप्सी नहीं चाहिए तो थम्स अप चाहिए, थम्स अप नहीं चाहिए तो उसको मरिंडा चाहिए, मरिंडा नहीं चाहिए तो उसको माजा चाहिए, माजा उसको उसके टेस्ट के हिसाब से फिर उसको अलग अलग क्रिएटिंग मार्केट ऑफर, अलग अलग साइज में, अलग अलग वेट्स में, ठीक है, और उसको कस्टमर की वैल्यू होनी चाहिए। कस्टमर वैल्यू कैसे आएगी? It gives satisfaction to fulfil his demand. उसमें उसकी यूटिलिटी होनी चाहिए, मीन्स द गुड और service must have some utility to satisfy the customer. अगर उस चीज़ की उसको यूटिलिटी नहीं है, उपयोगिता नहीं है, तो वो उसको क्यों यूज़ करेगा? तो एक्सचेंज मैकेनिज्म में नेचुरली एक बायर है तो दूसरा कौन है? सेलर है। तो सेलर इसको क्या दे रहा है? ये इसको गुड्स दे रहा है या सर्विस दे रहा है, ठीक है जी। और उसके रिटर्न में ये इसको क्या दे रहा है? मनी दे रहा है या मनीज वर्थ दे रहा है, राइट गाइस। तो ये चीज़ है। अब उसके बाद हम आगे बात करेंगे क्या क्या बेचा जा सकता है। कोई भी फिजिकल प्रोडक्ट बेचा जा सकता है, सर्विसेज को बेचा जा सकता है। आइडिया कैसे बेचा जा सकता है? आइडिया जैसे कोई भी एक हम बात करें कि फैमिली प्लानिंग सरकार ने जो अभियान चलाए थे वो एक आइडिया था, ठीक है। उसके बाद पर्सन्स कैसे बेचे जा सकते हैं, जैसे ड्यूरिंग इलेक्शन टाइम्स कि फलां पर्सन को वोट दो, फलां पर्सन को वोट दो। प्लेसेस मतलब हिस्टोरिकल प्लेसेस, वो जगह उठा के नहीं ले जाएगा कोई, पर वहाँ जाके उन पे आप जाके देख सकते हो, उसकी हिस्ट्री समझ सकते हो, वहाँ जाने के पैसे लगते हैं, एक्सपीरियंस, ठीक है, मूवी, कोई अपनी स्टोरी बता रहा है, प्रॉपर्टीज देखी जाती है, कोई इवेंट, इंफॉर्मेशन एंड ऑर्गेनाइजेशन को मार्केट किया जा सकता है। ये सारी चीज़ें मार्केटेबल हैं। ओके गाइस, तो चलिए अब हम आगे बात करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये from the examination point of view भी, कि फंक्शंस ऑफ मार्केट क्या है, मार्केटिंग के फंक्शन क्या है। तो सबसे पहले जो हमारा फंक्शन आता है गाइस, वो आता है गैदरिंग एंड एनालाइजिंग इंफॉर्मेशन। हालांकि ये सारे सेल्फ एक्सप्लेनेटरी पॉइंट्स हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बताता चाहता हूँ कि गैदर करना और एनालाइज करना इंफॉर्मेशन फ्रॉम द एक्चुअल और पोटेंशियल कस्टमर से, ठीक है, regarding their requirements and also understanding different opportunities available for the producer, seller, ठीक है, उसको अंडरस्टैंड करना कि क्या चीज़ मार्केट में बिक सकती है। और उसके बाद हम आगे बात करेंगे मार्केटिंग की प्लानिंग। प्लानिंग का तो गाइस आपको पता ही है कि प्लानिंग का मतलब क्या होता है, what to do when to do, ठीक है जी। तो मार्केटिंग प्लानिंग क्या आ गया, here marketer develops appropriate plans to launch his product और सर्विस। किस तरीके से वो अपने प्रोडक्ट और सर्विस को लॉन्च करेगा। अब प्रोडक्ट की डिजाइनिंग और डेवलपमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। Design of the product shall be attractive, no doubt, and has to be developed from time to time ओके, उसके बाद स्टैंडर्डाइजेशन एंड ग्रेडिंग। स्टैंडर्डाइजेशन का क्या मतलब होता है गाइस? स्टैंडर्डाइजेशन का मतलब है, पहले हम स्टैंडर्डाइजेशन की बात करेंगे। स्टैंडर्डाइजेशन का मतलब है प्रोड्यूसिंग गुड्स ऑफ प्रीडिटर्मिन्ड स्पेसिफिकेशंस के अकॉर्डिंगली ही सामान को बनाना है, कभी भी उसमें किसी कोई स्टैंडर्ड में चेंज नहीं करना, तभी हम we only then we can produce, we can produce quality goods. ठीक है गाइस, उसके बाद स्टैंडर्डाइजेशन के बाद क्या है, ग्रेडिंग। ग्रेडिंग में क्या आएगा गाइस? ग्रेडिंग में आएगा उसका quality wise, quality wise description of the good, quality wise classification भी हम कह सकते हैं, क्लासिफिकेशन। ठीक है, ओके, ताकि हम उसको अलग-अलग कर सके। फॉर एग्जांपल राइस के केस में, ठीक है, A grade, B grade, C grade, ठीक है, इस तरीके से हम उनकी ग्रेडिंग कर सकते हैं। ये ज़्यादातर आपको पता है एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स में ही होता है। उसके बाद पैकेजिंग एंड लेबलिंग, अगला पॉइंट क्या है guys? Packaging and labelling. Packaging and labelling क्या है? Packaging refers to design, packaging refers to design and cover the product to protect so that it can be used for long period. ठीक है जी, ताकि वो लॉन्ग पीरियड तक उसको स्टोर भी किया जा सके और उसको यूज़ भी किया जा सके। पैकिंग का ये मतलब होता है। और उसके बाद हम बात करेंगे लेबलिंग की। Labelling is to provide information about the product, product के बारे में इंफॉर्मेशन सारी प्रोवाइड करना। ठीक है, it is legally to provide information, legally भी कंपलसरी है, legally compulsory to provide information. ठीक है जी, ब्रांडिंग, तो अब हम ब्रांडिंग की बात करेंगे। ब्रांडिंग का मतलब यहाँ पे क्या आ जाएगा? Branding means trust of the buyers to the producers firm और product which contains special feature and helps to increase sales. ठीक है जी। उसके बाद कस्टम कस्टमर सपोर्ट सर्विस, ठीक है जी, कस्टमर सपोर्ट सर्विस होती है after selling the product, after selling the product helping the customer to understand his problems, customer की प्रॉब्लम्स को अंडरस्टैंड करना एंड रिमूव और एलिमिनेट डेफिशिएंसीज, और उसके बाद अगर कोई डेफिशिएंसी प्रोडक्ट में रहेगी उसको भी दूर करके देना है उसको। It also helps the potential customers to reach the producer. ठीक है गाइस। उसके बाद प्राइसिंग, तो pricing is very important parameter in selling the product because higher or lower price can not help the product to have a place in market. क्योंकि अगर ज़्यादा प्राइस रखा तो कंपटीशन से बाहर हो जाओगे, कम प्राइस रखा तो आपकी कॉस्ट रिकवर नहीं हो पाएगी, तो दोनों चीज़ें मुश्किल हैं। तो प्रमोशन का मतलब आगे हम यहाँ पे क्या बात करेंगे, providing information to the customers और potential customers to induce them to buy the goods और सर्विसेज। ठीक है जी, ये प्रमोशन हो गया। और उसमें आपको पता हम क्या करते हैं, एडवर्टाइजमेंट करते हैं, पर्सनल सेलिंग करते हैं, राइट, सेल प्रमोशन, डिस्काउंट्स वगैरह देके, और पब्लिसिटी से, इन चीज़ों से प्रमोशन की जाती है। उसके बाद फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करेंगे हम। तो गाइस फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन की क्या बात है, फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब है to provide the goods to ultimate consumers, means from the place of manufacturing to the place of actual consumption. उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन। सो ट्रांसपोर्टेशन का क्या मतलब होता है, physically movement of goods from one place to another, ठीक है, by using different modes of transportation, right guys. उसके बाद लास्ट है storage and warehousing. Storage is required for raw material and warehousing is required for finished goods, because both need to be kept by the producer before the customer require the product. ठीक है गाइज, तो ये एक बहुत ज़रूरी आइटम है। तो गाइज यहाँ तक का टॉपिक मैं कंप्लीट करता हूँ, आपको यहाँ functions तक करा दिया है। I hope कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आप इसी तरह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियोस देखते रहिए और अपना कोर्स कंप्लीट करते रहिए। ओके जी, डन।